शिक्षा को हमेशा से ही सब से महत्पूर माना गया है और कहते हैं अगर आप एक बच्चे को शिक्षित करते हैं उस से पूरे परिवार की जीवनी सुधर जाती है लोगों को शिक्षित कर एक अच्छी व्यवस्था को बनाना ही सर्वो परीबाना गया है आज हम बात कर रहे हैं उन बच्चों की जो गौरिगाट में दिया बना कर बेचने का काम करते हैं और कई ऐसे हैं जो नाव चला कर नारियल बेच कर अपना जीवनियापन करते हैं जिनके पास शिक्षा ग्रहन करने के लिए ना तो साधन हैं और ना ही इतना पैसा कि वे शिक्षित हो सकें और ना ही उन्हें यह मालूम है कि शिक्षा कैसे ग्रहन की जाए लेकिन इन बच्चों के लिए मसीहा बन कर आए पराग दिवान जिन्होंने इन बच्चों को शिक्षित करने का जिम्मा उठाया है पराग दिवान प्रतिदिन बच्चों को गोरिघाट में क्लास लगा कर पढ़ाया करते थे परंतु कुरोना वाइरस के चर्थे लॉक्टाउन लग गया और बच्चों का उनकी क्लास में आना पंध हो गया जिससे बच्चों की पढ़ाई रुक गई क्योंकि बच्चे बहुत सधारणग परिवार से आते हैं जिससे उनके पास एंड्रोइट फोन तक नहीं है इससे वे ऑनलाइन शिक्षा भी प्राप्त नहीं कर पा रहे परंतु पराग दिवान ने हार नहीं मानी उन्होंने सुशन मीडिया पर एक अपील चंता से करी जिन भी सच्चनों के पास पुराने मुवाइल फोन है जो अब यूज नहीं करते अब वो खराब हो गए हैं वे हमें दे दे जिससे वे इन बच्चों की ऑनलाइन क्लास शुरू कर सकें बच्चों की पढ़ाई ना रुके इसके लिए कई लोग आगे आए जिन में से एक है हर शितिवारी जिन्होंने 15 नए एंड्रोइट फोन बच्चों में बाट दिये और कहा कि बच्चों की पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए कि हम यहाँ आए थे सेवा के लिए भोजन वगेरा बाटने तब पराग विया ने मिल से आइडिया शेयर किया था कि हमारे बच्चे कहीं न कहीं पीछे हो रहे हैं पढ़ाई में ताकि इनके पास आदुने एक फोन नहीं है हैं तो मैं अपने टीम के साथ बेड़ा अपने मित्रों के साथ बैठा हमने डिसकरस किया कि हम कुछ अगर बच्चे पढ़ना चाहते हिए तो हमें कुछ करना चाहिए इनके लिए ताकि यह बाकी बच्चों से कदम सक्दम मिलाके बढ़े आखे तो मैंने आज इनको 15 फोन इंड्रोइट फोन दिये हुए मुझे बहुत अच्छा लग रहा है पहले जब लॉकडाउन लगा था जबसा हमाई पढ़ाई बहुत बीक हो गई थी तो इस बार भी लॉकडाउन लगा तो भी ये ने मुवाईल दिया है इसके बगार हम पढ़ सकते हैं ने अब दरी की तक पराग को ये ने दिया है वो ये हमें बहुत पहले से बढ़ाते थी इसके साथ ही अन्य समास सेवी भी सामने आए और अब तक पराग सर के पास 69 मुवाईल एकत्रित हो चुके हैं और तेरा मुवाईल फोन की और जरूरत है इसी के साथ पराग सर का कहना है और भी कोई बच्चे हूँ जो बढ़ना चाहे रहे हो परन दुआर्थिक इस्तिती क कारण नहीं पढ़ पा रहे हो वैं भी उनसे संपर्क कर सकती हैं वैं उन्हें भी मुफ्त में शिक्षा देंगे अच्छुली मैं इन बच्चों को 2016 से पढ़ा रहा हूँ और 2016 के बाद आपने देखा 2020 से ये लॉकडाउन लगा है लास्ट यह भी लॉकडाउन में ऐसे ही हुआ था इनकी पढ़ाई पीछे हो गई थी सारे मिडल क्लास के बच्चे सारे रिच फैमिली के बच्चे ऑनलाइ बेचते नाव चलाते तो इनके पास इतना पैसा नहीं है कि इतने महगे मोईल अफोर्ड कर पाएं तो मैंने डिसाइड किया एक फेस्बूक के माधियम से मैंने मुहीम चालू करी कि जो जिनके पास पुराना इंड्रॉइट फोन है बैटरी खराब हों बैटरी बदल वाले तो इसी दौरान इसी दौरान हर्श से मेरा मैंने आइडिया दिया तुरंत वो पंदरा फोन इन बच्चों को देखे गया अभी मेरे पास टोटल 59 फोन कलेक्ट हो गए तेरा और चाहिए और बस चार तारिक से इनकी लाइफ क्लास चलो जाएं यहां पे मेरे पास टोटल सा क्लास 12 तक के बच्चे हैं, आई-एस के तैयारी करने वाले बच्चे हैं, बैंकिंग के प्रिपरेशन के बच्चे हैं और ऐसे ही बच्चे हैं जो बहुत अभावीन हैं तो मैं चाहूंगा जो भी ऐसा है आप बिलकुल मुझे कॉंटाक करें मैं रेडि हूं अपनी सेवा लेकिन सौ में से ऐसे दो-तीन सिक्षक जरूर होते हैं जिन्होंने अपना इसको अपना व्यफसाई बना लिया है लेकिन नर्बदा मैया उन्हें अकल दे, नर्बदा मैया उन्हें सदबुद्धी दे कि वो भी ऐसा कारे करें पलपल इंडिया पराकसर के इस जजबे को सलाम करता है और आप सभी तर्शकों से आगरह करता है कि बच्चों की मदद के लिए आगे आएं और इन बच्चों को शिक्षित करदे में पराकसर की मदद करें भील रिबोर्ट टीम पलपल इंडिया